जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आपकी तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। आगामी कुछ महीनों में कई हिंदी भाषी राज्यों के लोक सेवा आयोगों की परीक्षाएं हैं, प्रारंभिक परीक्षाएं हैं। प्रारंभिक परीक्षाओं में करंट अफेयर का एक बड़ा सेगमेंट होता है, बड़ा हिस्सा होता है। लगभग 35 से 40 प्रश्न पूछे जाते हैं जो आपकी सफलता को बहुत हद तक सुनिश्चित करते हैं या अनिश्चित करते हैं। तो हम लोग इस श्रृंखला में UniExams PCS पोर्टल पर हम लोग इस श्रृंखला में Daily Current Affairs Discussion करते हैं। क्वेश्चन के माध्यम से क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद उसकी व्याख्या देखते हैं और विस्तृत व्याख्या देखते हैं, जिससे कि न केवल उस प्रश्न का उत्तर, निश्चित उत्तर, बल्कि उससे संबंधित तमाम चीजें भी क्लियर हो जाए। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रश्नों से। पहला हमारा प्रश्न है, प्रतिदिन हम इसमें 10 प्रश्न शामिल करते हैं करंट अफेयर के। ठीक है, इन्हीं प्रश्नों से रिलेटेड व्याख्या आगे दी गई होती है और सबसे अंतिम में, सबसे अंतिम में इन प्रश्नों का उत्तर दिया गया होता है। अच्छा होगा कि आप व्याख्या देखते हुए चले, जिससे कि अन्य सारी चीजें भी आपकी कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होते चले। ठीक है, पहला प्रश्न है, आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम का शुभारंभ प्रारंभिक तौर पर कितने ब्लॉक से हुआ? प्रश्न का उत्तर आगे मिलेगा हमें व्याख्या देखते समय। आकांक्षी जिला कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? हाल ही में दुनिया का पहला कीट वैक्सीन किस कीट को रोग से बचाने के लिए बनाया गया? ठीक है, पहला कीट वैक्सीन है, महत्वपूर्ण है, परीक्षा में आ सकता है। अमेरिकन फुल ब्रूड नामक बीमारी किस जीवाणु के कारण होता है? प्रश्न पूछा जाता है। henly passport index 2023 में भारत का रैंक क्या है? भारत का ही रैंक महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि प्रथम, द्वितीय, तृतीय और सबसे खराब रैंक किसका है, यह भी प्रश्न महत्वपूर्ण है, आगे हम लोग देखेंगे। दुनिया का सबसे कम शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? khelo india youth games 2023 का शुभंकर क्या है? परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है ऐसा। पृथ्वी टू मिसाइल लक्ष्य भेदने हेतु किस प्रणाली का प्रयोग करती है? भारत की पहली स्वदेशी बैलिस्टिक मिसाइल कौन सी है? एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम आईजीएमडीपी के अंतर्गत विकसित मिसाइल कौन कौन सी हैं? ठीक है, अब इन प्रश्नों का उत्तर हम आगे व्याख्याओं में देखेंगे और अंतिम में एक स्लाइड में इन दसों प्रश्न के उत्तर दिए रहेंगे, दिए हैं, दिए गए हैं इकट्ठे एक जगह। ठीक है, तो चलिए पहले प्रश्न, पहला प्रश्न यह था कि आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम एबीपी, ठीक है, प्रारंभिक तौर पर कितने ब्लॉक से शुरू हुआ, कितने ब्लॉकों में शुरू हुआ, तो इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य क्या है इस कार्यक्रम का? इस कार्यक्रम का उद्देश्य है कि जो हमारे विकास के मानक हैं, उन विकास मानकों में पिछड़े हुए जिलों के भीतर जो ब्लॉक हैं उनके प्रदर्शन में सुधार करना इसका उद्देश्य है। उनको क्या करना, वो विकास मानकों के अनुरूप उनको बनाना इसका, इस कार्यक्रम का उद्देश्य है। ठीक है, प्रारंभिक तौर पर यह 500 ब्लॉकों में शुरू किया जाएगा। और सबसे खास बात है कि इस कार्यक्रम की जो घोषणा करी गई थी यह 2022-23 के बजट में करी गई थी। ठीक है, 2022-23 के बजट में करी गई थी। एबीपी मतलब आकांक्षी ब्लॉक प्रोग्राम के लिए जो मानक हैं वो मानक कौन-कौन से हैं? तो स्वास्थ्य हो गया, शिक्षा हो गया, पोषण हो गया, ऐसे जनहित से संबंधित जो मानक है, जनहित से संबंधित मुद्दे जो हैं इनके मानक है। इन क्षेत्रों के आधार पर ब्लॉकों के प्रदर्शन का जो रैंकिंग किया जाएगा वो प्रत्येक तीन माह में किया जाएगा और उसके लिए 500 ब्लॉकों का चयन किया गया है, 500 ब्लॉकों का पहचान किया गया है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे चलते हैं। चलिए, आरंभ में अगर हम ये बात करें कि क्या संपूर्ण भारत में इस कार्यक्रम की शुरुआत करी गई है, तो नहीं। आरंभ में यह 31 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों, मतलब 31 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों, इन दोनों को मिलाकर ये 31, ठीक है, चलिए, को कवर करेगा। अच्छा, ये 500 ब्लॉक में है, 500 में से जो 250 से अधिक ब्लॉक हैं ये केवल आठ, सॉरी, छह राज्यों में हैं। ये केवल कितने राज्यों में है? छह राज्यों में। कौन-कौन से राज्य? उत्तर प्रदेश पहला, बिहार दूसरा, मध्य प्रदेश तीसरा, झारखंड चौथा, ओडिशा पांचवा और पश्चिम बंगाल छठा। ये 250 से अधिक ब्लॉक केवल इन्हीं छह राज्यों के चयनित हैं। अगर आगे देखा जाए तो एबीपी मतलब आकांक्षी ब्लॉक प्रोग्राम जो है ये आकांक्षी जिला कार्यक्रम पर आधारित है। ठीक है, ये आकांक्षी जिला कार्यक्रम पर आधारित है। आप जानते ही हैं कौन-कौन सा, हम लोग मैपिंग इसी के साथ देखते हुए चलते हैं। ठीक है, तो मैपिंग करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप जो भी खबर पढ़ें, चाहे किसी सब्जेक्ट से रिलेटेड या करंट अफेयर से रिलेटेड, उससे संबंधित जो जगह है या जो क्षेत्र दिया हुआ उसको मैप में हम देख लें। ठीक है, ये अपना बिहार, बिहार ये झारखंड, ये, ये हम लोगों ने देखा था, एमपी उत्तर प्रदेश, ये हम लोग इसके पहले भी देख चुके थे। ठीक है, आगे चलते हैं।
अगर हम आकांक्षी जिला कार्यक्रम की बात करें, चूंकि इसी पे आधारित है इसलिए यह भी पूछ सकता है, तो इसकी शुरुआत जो सबसे पहली बार करी गई थी वो जनवरी 2018 में करी गई थी। और इसका जो उद्देश्य था वह उद्देश्य था कि देश के सबसे अविकसित जिलों में तेजी से पूरी प्रभावकारिता के साथ विकसित रूप दिया जाए, उनको बदलाव किया जाए, विकसित जिलों में उनका बदलाव किया जाए, ये इसका उद्देश्य था। ठीक है, और ये जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम है, परीक्षा में प्रश्न पूछता है कि यह इसका वित्त पोषण कौन कर रहा है, तो यह केंद्र और राज्यों के सहयोग से यह आकांक्षी जिला कार्यक्रम चल रही है, लागू की गई है। और इस कार्यक्रम का अगर संचालन देखा जाए तो नीति आयोग इसका संचालन करता है, सर्वे सर्वा इसका जो है वह नीति आयोग है। ठीक, चलिए आगे देख लेते हैं थोड़ा इसी के बारे में। अगर हम सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला के लिए पैरामीटर्स की बात करें तो कुल पांच मानक हैं जिनके आधार पर समग्र सूचकांक का को तैयार किया जाता है। अगर हम पहले की बात करें तो यह स्वास्थ्य और पोषण है। इस सूचकांक में 30% की हिस्सेदारी इसकी है। 100% में out of hundred, thirty out of hundred इसकी हेल्थ और न्यूट्रिशन की भागीदारी है। शिक्षा को 30% हिस्सेदारी दी गई है। कृषि और जल संसाधन की हिस्सेदारी इस सूचकांक में 20% है। वित्तीय समावेशन और कौशल विकास 10% और इसके साथ साथ अवसंरचना 10%। ठीक है, ये पैरामीटर्स की हिस्सेदारी है। आगे चलते हैं हम लोग। अगला जो हमारा टॉपिक था, अगला जो हमारा सॉरी अगला जो हमारा प्रश्न था वह प्रश्न यह था कि हाल ही में किस कीट के लिए दुनिया का सबसे पहला कीट टीका विकसित किया गया। ठीक है, तो महत्वपूर्ण टॉपिक है, परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दुनिया का पहला कीट टीका किसके लिए बनाया गया? मधुमक्खियों को सुरक्षित रखने के लिए बनाया गया। किससे? किससे? तो अमेरिकन फुल ब्रूड नामक बीमारी, जो हमारा एक प्रश्न यह भी था कि अमेरिकन फुल ब्रूड नामक बीमारी किस जीवाणु या बैक्टीरिया के कारण होता है, तो उसका उत्तर भी इसी प्रश्न में है। ठीक है, और किसके कारण ये अमेरिकन फुल ब्रूड बीमारी किसके कारण होता है? तो ये पैनीबैसिलस लार्वा बैक्टीरिया, एक बैक्टीरिया का नाम है, जीवाणु का नाम है पैनीबैसिलस लार्वा बैक्टीरिया, उसके कारण ये अमेरिकन फुल ब्रूड नामक बीमारी होती है। किनमें होती है? मधुमक्खियों में होती है। चलिए, किसने बनाया महत्वपूर्ण है, तो हेलसिंकी विश्वविद्यालय के डलियल फ्रिटक और उनकी टीम ने इसको विकसित किया, ठीक है। और ये हेलसिंकी विश्वविद्यालय यूएसए में अवस्थित है, यूएसए में स्थित है। और अमेरिकी कृषि विभाग ने इस कीट टीके कीट टीके को, कीट वैक्सीन को क्या दे दी है, मंजूरी दे दी है, दे दी है। अब वो उस पर प्रयोग किया जाएगा, ठीक है, प्रयोग किया जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे चलते हैं हम लोग। अगर हम लोग वैक्सीन तकनीक की बात करें, परीक्षाओं में पिछले साल यूपी पीसीएस में और यूपीएससी में भी ये प्रश्न पूछा गया कि फला वैक्सीन किस तकनीक पर निर्मित है, ठीक है। यूपीएससी और UPPCS में भी तमाम राज्यों के State PCS में भी पूछा गया। तो इसका वैक्सीन तकनीक क्या है, ये जो अभी वैक्सीन बना है, तो ये जो निष्क्रिय जीवाणु हैं, निष्क्रिय जीवाणु, कौन से निष्क्रिय जीवाणु, पेनिबैसिलस लार्वा बैक्टीरिया के निष्क्रिय जीवाणु लिए जाएंगे और उनकी कोशिकाओं को विटे, विटेलोजेनिन प्रोटीन जो कि अंडे की जर्दी में पाई जाती है, अंडे की जर्दी में पाई जाती है, विटेलोजेनिन प्रोटीन से संयुग्म किया जाएगा, उनको उसमें मिक्स किया जाएगा, ठीक है। ये इस वैक्सीन का तकनीक है। अब ये जो वैक्सीन है सबको तो दिया नहीं जा सकता, सब मधुमक्खियों को, लेकिन रानी मधुमक्खियों को दिया जाएगा, ठीक है। किस फॉर्म में दिया जाएगा, जेली के फॉर्म में दिया जाएगा। जब रानी मधुमक्खी को ये जेली के फॉर्म में ये वैक्सीन दिया जाएगा तो जो जब वो वैक्सीन ग्रहण करेगी तो उसके जो टीके के टुकड़े हैं, वैक्सीन के जो टुकड़े हैं, वो क्या हो जाएगा, अंडाशय में उसके जाएगा, अंडाशय में जमा होगा, अंडाशय में जमा होगा। तो जो उसके विकासशील लार्वा हैं, रानी मधुमक्खी के विकासशील लार्वा है, ये उससे भोजन ग्रहण करते समय ये क्या हो जाएगा, प्रतिरोधक क्षमता उनमें उत्पन्न हो जाएगी, प्रतिरोधक क्षमता क्षमता उत्पन्न हो जाएगी। और जो उसके संतान होंगे वो इस जीवाणु के कारण जो बीमारी हो जाती है उससे क्या हो जा हो जाएंगे, सुरक्षित हो जाएंगे और उससे चपेट में आने की संभावना बिल्कुल कम हो जाएगी। इस आधार पर ये वैक्सीन काम करती है। अभी हम लोग एक इंट्रानेजल और इंट्रामस्कुलर वैक्सीन के बारे में हम लोग बात कर चुके थे, ठीक है। चलिए, पहले हम लोगों ने उसके बारे में बात किया हुआ है, तो आगे चलते हैं इससे। अगला जो हमारा टॉपिक है, अगला प्रश्न जो हमारा है वह था कि Henley index, henly passport index 2023 में भारत का रैंक क्या है, ठीक है। और उसी के नीचे एक और प्रश्न था कि विश्व में सबसे कमजोर पासपोर्ट, सबसे कमजोर शक्ति, सबसे कम शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है, ठीक है। तो चलिए, अभी हाल ही में henly passport index 2023 जारी किया गया है, परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है।
हम उन्हीं टॉपिक को कवर कर रहे हैं जिनसे प्रश्न पूछे जाते हैं या जिनसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना अधिक है। तो ये अगर हम बात करें henly passport index की कि यह क्या बताता है, तो यह बताता है कि किसी एक विशेष देश का पासपोर्ट धारक कितने देशों में बिना किसी वीजा के, बिना पूर्व वीजा के यात्रा कर सकता है। कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति मान लीजिए कि मैं हूं, मान लीजिए मैं हूं और मैं बिना कि, बिना किसी देश में पूर्व वीजा के अगर मैं जितने अधिक देशों में मैं यात्रा कर पाऊंगा, अगर मैं सबसे अधिक, कोई भारतीय सबसे अधिक देशों में यात्रा कर लेता है, ठीक है, तो वो भारत का पासपोर्ट सबसे अधिक शक्तिशाली है। अगर सबसे कम देशों में यात्रा करने की अनुमति मिलती है बिना पूर्व वीजा के, तो वो सबसे कम शक्तिशाली है, ठीक है। ये हुआ। तो ये देख सम, आ, बहुत आराम से हम लोगों ने आसान शब्दों में समझा। अब अगर जारीकर्ता की बात करें तो हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा यह जारी किया जाता है। हेनले एंड पार्टनर्स असल में क्या है, ये नागरिकता और नागरिकता एंड एडवाइजरी फर्म है, ठीक है। ये कहाँ अवस्थित है? ये लंदन स्थित है, लंदन स्थित है। और इसका स्रोत क्या है, किस आधार पर डाटा लेकर के यह तय किया जाता है कि पासपोर्ट शक्तिशाली, कितना अधिक शक्तिशाली है या सबसे कम शक्तिशाली है? तो इसका सोर्स है ये international and transport association IATA के डेटा पर यह आधारित होता है, ठीक है। henly passport index इस डेटा पे आधारित होता है। सबसे पहली बार यह साल 2006 में लॉन्च किया गया था, साल 2006 में यह इंडेक्स जारी किया गया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, फिर आगे चलते हैं। प्रतिवर्ष जारी करी जाती है, ध्यान रखना है हमको। कुल 199 देशों के विभिन्न पासपोर्ट इसमें शामिल हैं, 199 देशों के पासपोर्ट इसमें शामिल किए गए हैं। चूंकि कई देश एक ही रैंक पर है, इसलिए रैंकिंग 109 तक जारी करी गई है, ध्यान रखना है, ठीक है। और सबसे खास बात यह है कि एशिया के तीन देश टॉप थ्री में अपना स्थान बनाए हुए हैं। टॉप थ्री में वन, टू एंड थ्री वो देश है, वो कंट्री है जो एशिया कॉन्टिनेंट में है। चलिए वो हम बाद में देख लेंगे, ठीक है। अब हम देख लेते हैं भारत के संदर्भ में henly passport index 2023। अगर हम बात करें कि क्या 2022 से, मतलब पिछले वर्ष की, पिछले संस्करण की तुलना में क्या इस संस्करण में, इस इंडेक्स में भारत की स्थिति में सुधार हुआ है, तो हाँ, भारत की स्थिति में दो अंकों का सुधार हुआ है, ध्यान रखना है। भारत वर्ष 2023 में पचासवें स्थान पर है और भारतीय पासपोर्ट धारक उनसठ, उनसठ देशों में वीजा मुक्त या बिना वीजा की यात्रा कर सकते हैं। हालांकि, हालांकि वर्ष 2022 में यह संख्या कितनी थी? 60 थी। यह संख्या कितनी थी? 60 थी। याद रखिएगा, प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब देख लेते हैं दुनिया के शीर्ष पांच सबसे मजबूत पासपोर्ट। ठीक है, तय कैसे होगा? वीजा मुक्त या वीजा ऑन अराइवल या बिना प्री वीजा, इसको कई नामों से जानते हैं हम लोग, कई नामों से हम लोग संबोधित करते हैं। ठीक है, तो वीजा मुक्त, वीजा ऑन अराइवल या pre visa, without pre visa, ठीक है, चलिए के जरिए यात्रा कहाँ कर। जापान का नागरिक, जापान का कोई भी जापानी 199 को शामिल किया गया है। एक सौ तिरानवे देशों में, एक सौ तिरानवे देशों में वीजा मुक्त यात्रा कर सकता है। पहले स्थान पर जापान, दूसरे स्थान पर संयुक्त रूप से सिंगापुर, दक्षिणी कोरिया है। दक्षिण कोरिया पहले स्थान पर जापान, दूसरे स्थान पर सिंगापुर और दक्षिण कोरिया है। एक सौ बानवे, एक सौ बानवे देशों में वो वीजा मुक्त यात्रा कर सकते हैं। अच्छा, ये यहाँ पर जो लगातार पांचवें वर्ष शीर्ष पर, यह जापान के लिए है, यह यहाँ पर गलती से आ गया, ठीक है। तो यह जापान, जापान लगातार पांचवें वर्ष शीर्ष पर बना हुआ है। जर्मनी, जर्मनी, स्पेन ये संयुक्त रूप से हैं और ये 190 देशों में ये यात्रा कर सकते हैं, ठीक है। फिनलैंड, इटली और लग्जमबर्ग ये चौथे रैंक पर हैं। ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, नीदरलैंड और स्वीडन ये पांचवें रैंक पर हैं। चलिए आगे चलते हैं और सबसे कमजोर के बारे में देख लेते हैं। सबसे कमजोर के बारे में देख लेते हैं। तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं, अगर हम पांच शीर्ष पांच सबसे कमजोर पासपोर्ट की बात करें तो 109वें रैंक पर अफगानिस्तान का पासपोर्ट आता है, जिनको केवल 27 देशों में वीजा मुक्त यात्रा की अनुमति है। उसके बाद 108वें रैंक पर इराक आता है, 29 देशों में ये कर सकते हैं। फिर सीरिया आता है 107वें रैंक पर, 30 देशों में। फिर अपना जो पड़ोसी देश है 106वें रैंक पर है, एक सौ वन जीरो सिक्स रैंक पर है, ठीक है। और ये 32 देशों में इनको बिना वीजा की यात्रा करने की अनुमति है। 105वें रैंक पर यमन है, 34 देशों में ये बिना वीजा के वीजा मुक्त यात्रा कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या है, भारत के पड़ोसी देशों की स्थिति क्या है, यह भी परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर हम चीन की बात करें, चीन की बात करें तो इसका रैंक क्या है, 66 श्रीलंका की बात करें तो 100, बांग्लादेश की बात करें तो 101, नेपाल की बात करें तो 103 और पाकिस्तान की बात करें, हम लोगों ने अभी किया तो 106। ठीक है, ये है। हमसे ऊपर हमारा पड़ोसी देश चीन का रैंक ऊपर है, हमारा 85 है और इनका 66 है। चलिए आगे चलते हैं। यहां से प्रश्न पूछे जाएंगे निश्चित तौर पर, इस बार पीसीएस में परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। अगला जो हमारा टॉपिक था, अगला जो हमारा प्रश्न था, यह था कि khelo india youth games 2023, 2022-23 का आश शुभंकर क्या है। ठीक है, तो उस प्रश्न का उत्तर यहां व्याख्या में हम देखेंगे। तो चलिए इस पे, इस टॉपिक पे चर्चा करते हैं। khelo india youth games 2022-23, असल में 22-23 इसलिए, ये 22 का ही संस्करण है, लेकिन हो रहा है 23 में, इसलिए इसको 22-23 कहा जा रहा है। क्यों? क्योंकि कोविड के कारण, कोविड के कारण क्या हुआ था कि वर्ष 2021 का जो संस्करण था वह रद्द करके वह 2022 में हुआ था, इसलिए ये 22-23 दो वर्षों में चल रहा है। ठीक है, अगर हम इस बार के 22-23 के khelo india youth games की मेजबानी की बात करें तो यह मध्य प्रदेश के द्वारा किया जा रहा है। किसके द्वारा किया जा रहा है? मध्य प्रदेश के द्वारा किया जा रहा है। ठीक, यह पांचवां संस्करण है khelo india youth games का, यह पांचवां संस्करण है। कब से कब तक किया जाएगा? तो 31 जनवरी 2023 से लेकर के 11 फरवरी 2023 तक किया जाएगा। इसका जो शुभंकर है और जो थीम सॉन्ग है, यह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसका लोकार्पण किया। शुभंकर प्रश्न में पूछा था, शुभंकर अधिकांश परीक्षाओं में पूछता है, तो इसका शुभंकर आशा है, आशा। और थीम सॉन्ग क्या है? तो हिंदुस्तान का दिल धड़का दो, हिंदुस्तान का दिल धड़का दो, इसका थीम सॉन्ग है। चलिए आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड देखते हैं पॉइंट। ये जो गीत है हिंदुस्तान का दिल धड़का दो, इसको मशहूर गायक शान ने अपनी आवाज दी है, उन्होंने गाया है। अगर हम मशाल की बात करें कि मशाल कौन सा है, मशाल का नाम क्या है khelo india youth games के पांचवें संस्करण के, तो उसका नाम अमरकंटक है और उस मशाल पर मां नर्मदा की आकृति उकेरी गई है। तीन गेम इसमें पहली बार शामिल किए जा रहे हैं khelo india youth games के पांचवें संस्करण में। वाटर स्पोर्ट्स में क्या क्या, कयाकिंग, कैनोइंग, ये है, ये कया रेड ये देखिए, ये है कयाकिंग कैनोइंग, ठीक है, ये कयाकिंग कैनोइंग। दूसरा जो वाटर गेम, वाटर स्पोर्ट है कैनो स्लैलम, ये है कैनो स्लैलम, ये है, ठीक है। और जो तीसरा गेम है वो तलवारबाजी khelo india youth games का इस बार हिस्सा बनेंगे पहली बार। चलिए आगे चलते हैं हम लोग।
आठ अलग अलग शहरों में होना सुनिश्चित किया गया है। वो शहर कौन कौन से है? भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, महेश्वर, मंडला और बालाघाट। ये शहर हैं, आठ अलग अलग शहर हैं। यहाँ पे khelo india youth games होगा। साढ़े आठ हजार से अधिक प्रतिभागी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। और इसी के साथ लोकार्पण के साथ शिवराज सिंह चौहान जी ने घोषणा करी कि एशियन गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स और ओलंपिक गेम में जिन्होंने पदक जीता है उनको खेलों के प्रशिक्षण हेतु पाँच लाख रुपए प्रदान किए जाएंगे और जो पदक जीता है उन खिलाड़ियों को डायरेक्ट मध्य प्रदेश पुलिस में सीधी भर्ती करी जाएगी। किस पे? डीएसपी पद पे, डीएसपी पद पे, ठीक है, महत्वपूर्ण है। अब अगर हम बात करें जो पिछले संस्करण हुए khelo india youth games की, कौन सा एडिशन कहां पर हुआ और उसका विनर कौन रहा, ये हम बात कर लेते हैं। प्रश्न पूछा जाता है। चलिए, अगर 2018 के एडिशन की बात करें तो यह न्यू दिल्ली में हुआ और इसका विनर हरियाणा रहा। 2019 का संस्करण पुणे में हुआ, विनर महाराष्ट्र रहा। 2020 का संस्करण गुवाहाटी में हुआ, इसका भी विनर महाराष्ट्र रहा। और 2021-22 जो 21 में टलकर 22 में हुआ था, पंचकुला में हुआ, पंचकुला हरियाणा में, और इसका भी विनर हरियाणा रहा। चलिए आगे चलते हैं अब, ठीक है, आगे चलते हैं। अगला हमारा जो प्रश्न था कि पृथ्वी मिसाइल की पेलोड क्षमता क्या है, ठीक है, पृथ्वी मिसाइल की पेलोड क्षमता क्या है, ये हमारा प्रश्न था। अब इसके बारे में हम देख लेंगे। चलिए, पृथ्वी मिसाइल क्या आता है? पृथ्वी दो मिसाइल, ठीक है, पृथ्वी टू मिसाइल। सबसे खास बात यह है कि यह स्वदेश में विकसित मिसाइल है, इंडिजिनस है पूर्णतया, ठीक है, स्वदेश में विकसित मिसाइल है। सतह से सतह पर मार करने वाली है। परीक्षाओं में मैच द कॉलम में यह प्रश्न पूछ लेता है, कुछ मिसाइल्स के नाम दे देता है और उनकी तकनीक क्षमता दे देता है, या फिर आ, कहाँ सतह से आका, सतह से हवा में मार करती है, सतह से सतह पे मार करती है, ऐसा दे देता है मैच द कॉलम में, ठीक है। तो उस दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो यह सतह से सतह पर मार करने वाली है। शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है और इसका रेंज जो पृथ्वी टू का है यह ढाई सौ से तीन सौ किमी है, ढाई सौ से तीन सौ किमी है। और इसकी वहन क्षमता की बात करें तो यह एक टन पेलोड ले जाने में सक्षम है। पेलोड क्या होता है? पेलोड होता है किसी भी मिसाइल, किसी विमान, रॉकेट या कोई भी ऐसा वाहन, ठीक है, वाहन, उसमें क्या है, विस्फोटक ले जाने की जो क्षमता होती है उसको क्या कहते हैं, पेलोड कहते हैं। तो पृथ्वी टू मिसाइल जो है वह कितना विस्फोटक ले जा सकता है, तो एक टन विस्फोटक ले जा सकता है, इसलिए इसका जो वहन क्षमता है वह एक टन है।
एक टन पेलोड है। आगे चलते हैं। यह एकल चरण की, एकल चरण की तरल ईंधन वाली मिसाइल है, ध्यान रखना है, एकल चरण की तरल ईंधन वाली मिसाइल है, मिसाइल है। इसकी जो वारहेड माउंटिंग क्षमता है यह 500 से 1000 किलोग्राम है। और हालांकि प्रश्न ये था, सॉरी मैं प्रश्न भूल गया, प्रश्न ये था कि लक्ष्य भेदने के लिए, लक्ष्य भेदने के लिए पृथ्वी टू मिसाइल किस तकनीक का प्रयोग करती है, किस प्रणाली का प्रयोग करती है। तो यह एक प्रक्षेप वक्र के साथ, ये प्रक्षेप वक्र के साथ उन्नत जड़त्वीय निर्देश प्रणाली का यह उपयोग करती है, ठीक है, इंटरनल गाइडेंस सिस्टम का उपयोग करती है, ठीक है, इंटेग्र, इंटेग्रल गाइडेंस सिस्टम का यह उपयोग करती है। और ये हमारी पृथ्वी टू मिसाइल है, ये हमारी पृथ्वी टू मिसाइल है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी टू मिसाइल है। चलिए आगे चलते हैं। अगर हम पृथ्वी श्रृंखला की मिसाइलों की बात करें, पृथ्वी श्रृंखला की मिसाइलों की बात करें तो इसका विकास जो है डीआरडीओ द्वारा किया जा रहा है, विकास डीआरडीओ द्वारा किया जा रहा है। डीआरडीओ का एक प्रोग्राम है आईजीएमडीपी, एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम, एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम, ये एक प्रोग्राम है डीआरडीओ का, उसके तहत मिसाइल विकसित करी जा रही है। और इसके तहत सबसे पहली बार जो विकसित मिसाइल थी वह पृथ्वी मिसाइल ही थी। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में इसका विकास प्रारंभ किया गया था। पहली बार वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में निर्माण इस कार्यक्रम के अंतर्गत इस पृथ्वी श्रृंखला की मिसाइलों का निर्माण किया गया था। और ध्यान देने वाली बात है कि भारत की पहली स्वदेशी बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी है, भारत की पहली स्वदेशी बैलिस्टिक मिसाइल है पृथ्वी है, प्रश्न में पूछा गया है। चलिए अगर हम बात करें आगे थोड़ा कि आईजीएमडीपी, आईजीएमडीपी के अंतर्गत विकसित पांच मिसाइलें कौन-कौन सी हैं, ठीक है। तो एक कोड है याद रखने के लिए पटना, एक कोड है पटना, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश, ठीक है। पृथ्वी क्या है? सतह से सतह पर मार करने में कम दूरी वाली बैलिस्टिक मिसाइल है, ध्यान रखना है। अग्नि क्या है? यह भी सतह से सतह पर मार करने में सक्षम है और मध्यम दूरी वाली है। पृथ्वी कम दूरी, अग्नि मध्यम दूरी, ठीक है। त्रिशूल हाथ से लेकर ऐसे फेंकते हैं, ठीक है। तो सतह से आकाश में याद करने के लिए यह भी कम दूरी वाली मिसाइल है, सतह से आकाश में मार करती है। नाग क्या है? तो यह एक टैंक भेदी मिसाइल है, ध्यान रखिएगा, टैंक भेदी मिसाइल है। और आकाश क्या है? आकाश में नाम ही आकाश, आकाश लिखा हुआ है, तो सतह से आकाश में मार करने वाली यह भी मध्यम दूरी वाली मिसाइल है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, आगे चलते हैं। चलिए ये देखिए, ये हमारे प्रश्नों के उत्तर हैं, ठीक है। ये जो हमने प्रश्न पूछे थे ये हमारे प्रश्नों के उत्तर हैं। आप यहाँ पर रुककर इसको इस पॉज करके आप नोट्स बना सकते हैं, देख सकते हैं। आपको ये श्रृंखला कैसी लगी, आपका कोई प्रश्न हो, आपका कोई सुझाव हो, या आपका कोई, आपको कोई बात करनी हो हमसे, तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं। ये श्रृंखला और बेहतर तरीके से कैसी बनाई जा सके इसके बारे में आप अपनी राय लिखें। अच्छे से पढ़ाई करते रहें, सर्दियां बहुत हैं, बचकर रहें और अच्छे से आप अपनी पढ़ाई करते रहें। जय हिंद, जय भारत।